हेलो बच्चों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Mathelogy में, जहां हम सना को सीखते हैं, सीखने का प्रयास करते हैं। तो बच्चों, trigonometry का एक महत्वपूर्ण प्रश्न जो एक बच्चे ने मुझसे पूछा है, उन्होंने कमेंट किया दो बार तीन बार, मैंने अभी रिसेंटली कमेंट उनका देखा और यह वीडियो स्पेशली उस बच्चे के लिए जिसने वह प्रश्न पूछा है। लेकिन अगर यह क्वेश्चन आपका भी है तो आपके काम भी आ सकता है। इसका सॉल्यूशन एक बार देखेंगे इस trigonometry के प्रूफ को। Prove that 1 upon cos theta minus cos theta into 1 upon sin theta minus sin theta is equal to 1 upon tan theta plus cot theta. तो बच्चे इस तरह के प्रूफ में सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं एलएचएस से। देखिएगा, हाँ, कभी-कभी कुछ क्वेश्चन ऐसे भी होते हैं बच्चे जिसमें हमें एलएचएस को अलग सॉल्व करना पड़ता है, आरएचएस को अलग। तो इस प्रश्न में भी कुछ ऐसा ही दिख रहा है, क्योंकि कुछ इस तरह का आना थोड़ा सा मुश्किल होता है, क्योंकि हम साइन कॉस में सबको बदल सकते हैं, तो यहां हम बदल के कर सकते हैं। तो एलएचएस को अलग सॉल्व करेंगे, आरएचएस को अलग करेंगे इस पूरे क्वेश्चन के लिए। तो देखिएगा, एलएचएस को लिख सकते हैं, मैं डायरेक्ट कुछ स्टेप सॉल्व करके ही देखता हूं। आप अपॉन में वन मानिएगा तो क्या बन जाएगा, one upon cos theta minus, इसको cos theta upon one लिख देते हैं, एलसीएम लेने में आसानी रहेगी, और इसको लिखेंगे वन अपॉन sin theta, ध्यान से देखते रहेंगे, माइनस इसको लिख सकते हैं sin theta upon one. चलिए पहले ब्रैकेट में एलसीएम लीजिएगा, एलसीएम आएगा cos theta, वन का मल्टीप्लाई वन में करेंगे वन, cos theta का मल्टीप्लाई cos theta में करेंगे बन जाएगा cos square theta. यहां पर एलसीएम लेंगे बनेगा sin theta, ध्यान से देखना, वन का मल्टीप्लाई वन में करेंगे वन, sin theta का sin theta में करेंगे sin square theta, है ना जी। नेक्स्ट स्टेप में क्या मिलेगा, one minus cos square theta identity बनता है, बन जाता है साइन स्क्वायर थीटा, तो मुस्कुराते हुए लिख दीजिए sine square theta upon cos theta. यहां पर लिखिएगा one minus sine square theta होता है cos square theta upon sine theta. देखिएगा एक साइन से एक साइन कैंसिल करेंगे, सिर्फ sin theta बचेगा ऊपर, और यहां एक कॉस से एक कॉस कैंसिल होगा, इंटू cos theta बचेगा। यही आया हमारा L H S, left hand side. चलिए आर एच एस पर ध्यान दिया जाए, आर एच एस क्या आ रहा है उसके बारे में विचार किया जाए। आर एच एस अलग सॉल्व करते हैं। देखिए हमें दिया गया है one upon tan theta plus cot theta, तो हम tan theta को लिख सकते हैं sin theta, जगह कम होने की वजह से मैं डायरेक्ट एक स्टेप कम करके लिख रहा हूं, sine theta upon cos theta plus cos theta upon sine theta. याद रखना इसको, सारे प्रोसेस हमारे वन अपॉन में हो रहे हैं। यहां पर एलसीएम लीजिए तो मिल जाएगा cos theta into sine theta, और यहां sin theta का मल्टीप्लाई sin theta में बन जाएगा sine square theta, plus cos theta का मल्टीप्लाई cos theta में बन जाएगा cos square theta. Upon का अपॉन सबसे ऊपर जाएगा, वन में मल्टीप्लाई हो जाएगा, बन जाएगा cos theta into sine theta. क्या बन जाएगा, cos theta into sine theta. क्या हो रहा है, यह सबसे ऊपर जा रहा है, ध्यान देना। अपॉन में sine square theta plus cos square theta को क्या लिख देंगे, डायरेक्ट आइडेंटिटी वन। अच्छा ये बताओ, ये जो cos theta into sine theta है, हम उसको sine theta into cos theta तो लिख ही सकते हैं, तो sine theta into cos theta, यह हमारा बन गया आरएचएस। बच्चों एक बार मैच कराओ एलएचएस और आरएचएस को, तो यहां लिखेंगे हियर एक line, LHS equal to RHS hence proved. Last में क्या लिखेंगे, हेंस प्रूव्ड। बच्चों याद रखना, आपको कहीं पर भी डाउट हो आप कमेंट में लिख सकते हो, और अगर आपका कोई क्वेश्चन भी है trigonometry से रिलेटेड या फिर किसी भी टॉपिक से रिलेटेड, आप कमेंट में लिख दीजिएगा, मैं आपके क्वेश्चन के लिए एक छोटा सा क्लिप बनाकर आपको दे दूंगा। और दूसरी महत्वपूर्ण बात, हर दिन शाम आठ बजे लाइव क्लास चलती है क्लास टेंथ के बच्चों के लिए, और क्लास नाइन्थ के बच्चों के लिए Mathelogy के ऑफिशियल प्लेटफॉर्म पे चलती है शाम सात बजे live class. Thank you so much, जय हिंद टू ऑल।